नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नवीन कुमार और आज की कहानी दिल्ली के ग्रेटर नोएडा की है। आज की कहानी सुनकर आपको किसी बहुत बड़े क्राइम थ्रिलर मूवी का प्लॉट भी कमजोर लगने लगेगा, क्योंकि इस हत्याकांड के पीछे की साजिश इतनी अजीब और इतनी चौंकाने वाली है, जिस पर आसानी से यकीन कर पाना मुश्किल है। ग्रेटर नोएडा में एक गौतम बुद्ध नगर जिले में एक जगह है सूरजपुर। सूरजपुर के मुख्य मार्ग पर एक दिल दहला देने वाली घटना घटी, जब सुबह सुबह एक महिला की बीच सड़क पर बेरहमी से गोली मारकर हत्या कर दी गई। यह घटना तब हुई जब महिला, जिसका नाम राजकुमारी था, अपनी स्कूटी पर अपने घर से निकली थी और रोज की तरह अपने काम पर जा रही थी। राजकुमारी ग्रेटर नोएडा के सरस्वती विहार इलाके की रहने वाली थी और वह हर दिन इसी रास्ते से अपने काम पर जाया करती थी। घटना के समय राजकुमारी को अचानक से दो बाइक सवार अज्ञात बंदूकधारियों ने घेर लिया। वे दोनों हेलमेट पहने हुए थे, जिससे उनकी पहचान करना मुश्किल हो गया। उन्होंने बिना किसी चेतावनी के राजकुमारी को निशाना बनाकर बीच सड़क पर गोली चला दी। राजकुमारी का शरीर तुरंत सड़क पर गिर गया और वे दोनों बाइक सवार लोग गोली मारकर घटनास्थल से फरार हो गए। इस भयावह हत्या की खबर आग की तरह फैल गई और पूरे इलाके में हड़कंप मच गया। आसपास के लोग इस घटना से सकते में आ गए। सड़क पर चल रहे लोग और स्थानीय दुकानदार अपनी आंखों के सामने घटी इस घटना से स्तब्ध हो गए। कुछ ने तुरंत पुलिस को सूचना दी, जबकि अन्य लोग मौके पर इकट्ठा होकर यह समझने की कोशिश कर रहे थे कि आखिर हुआ क्या। पुलिस मौके पर तुरंत पहुंची और जांच शुरू की। सबसे पहले उन्होंने महिला की पहचान की कोशिश की। राजकुमारी की स्कूटी पर लगे नंबर प्लेट और उसके बैग में मिले पहचान पत्रों के आधार पर पुलिस ने उसकी पहचान की पुष्टि की। राजकुमारी की हत्या ने पूरे क्षेत्र में सनसनी फैला दी। यह घटना इसलिए भी चौंकाने वाली थी क्योंकि राजकुमारी एक साधारण महिला थी, जिसका किसी से कोई विवाद नहीं था। उसके घर वालों और पड़ोसियों के लिए यह यकीन करना मुश्किल हो रहा था कि कोई इस तरह से राजकुमारी की हत्या कर सकता है। घटनास्थल पर पुलिस ने तुरंत जांच शुरू की, लेकिन हमलावरों की पहचान करना मुश्किल हो रहा था क्योंकि उन्होंने हेलमेट पहन रखा था और वे अपनी बाइक की नंबर प्लेट भी छुपा कर रखे थे। इस जघन्य हत्या के बाद पुलिस ने इलाके में सीसीटीवी फुटेज खंगालने का काम शुरू किया। साथ ही आसपास के लोगों से पूछताछ की। घर वालों को इसके बारे में बताया गया तो जब घर वालों को बताया गया तो पति और बेटी तमाम परिवार के लोग मौके पर पहुंचे और उन्होंने राजकुमारी की लाश देखी। वो भी जोर जोर से रोने लगे, बुरी तरह से रोने बिलगने लगे। ये जो केस था बिल्कुल ही एक कॉम्प्लिकेटेड केस था, जिसमें हथियारों का पता नहीं कहां से आए, कहां चले गए। हेलमेट लगाए हुए थे, किसी ने उनको इस तरह नहीं देखा कि उनकी पहचान कर पाते या किसी ने बाइक का नंबर भी नहीं देखा था। तो पुलिस भी बहुत कंफ्यूज थी और पुलिस को इस मामले की जांच कैसे आगे बढ़ाए समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन पुलिस ने पारंपरिक तरीके से घर वालों से पूछताछ कर इस मामले की तफ्तीश आगे बढ़ाने का फैसला किया।
सबसे पहले राजकुमारी की बेटी से बात की, जो बहुत ही अपनी माँ से करीबी थी। उससे पूछा गया कि तुम्हारी माँ की हत्या किसने की होगी? क्या तुम्हारी माँ की किसी से कोई लड़ाई थी? कोई ऐसी बात? तो राजकुमारी की बेटी ने पुलिस को यह बताया कि मेरी माँ लोगों को ब्याज पर रुपए देने का काम करती थी और वो इसके लिए बाकायदा एक डायरी मेंटेन करती थी, जिसमें किस आदमी को उसने कितने रुपए दिए, कब दिए, ये सारी चीजों का हिसाब किताब लिखा होता था। तो कई लोगों से उनके अच्छे रिलेशन थे, कई लोगों से इन्हीं रुपए पैसों के चक्कर में उनके रिलेशन खराब भी थे और उनका रिलेशन जो है खुद उनकी बहन से यानी मेरी मौसी से काफी खराब हो गया था। रुपए पैसों को लेकर मौसी के साथ उनकी लड़ाई हुई थी और हमें तो ये पूरा यकीन है कि मेरी माँ के कत्ल के पीछे मेरी मौसी का ही हाथ है। उन्होंने ही मेरी माँ की हत्या करवा दी होगी। अब एक बेटी जो इनोसेंट है, वो जब इस तरह की बात पुलिस को बताए तो पुलिस का भी माथा ठनका। पुलिस को लगा कि हाँ, ऐसा हो सकता है कि बहन ने ही बहन की हत्या करवा दी हो। आज के जमाने में तो कुछ भी मुमकिन है, आप सब जानते हैं, पुलिस को भी सब पता होता है। तो पुलिस ने राजकुमारी की बहन से पूछताछ किया, उसके परिवार वालों से भी पूछताछ की। पुलिस ने तमाम सवाल जवाब किए और थोड़े सवाल जवाब के बाद पुलिस को ये यकीन हो गया कि इस मामले में बच्ची जो है कंफ्यूज कर रही है, जो बता रही है उस बात में दम नहीं है, क्योंकि राजकुमारी की बहन इस मामले में इन्वॉल्व नहीं है। एक तरह से पुलिस की जांच में राजकुमारी की बहन को क्लीन चिट मिल गई, क्योंकि राजकुमारी की बहन अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए जो भी दलील उसने पुलिस को दिए हों, उन बातों से पुलिस कन्विंस हो गई। कई बार होता है ना कि इंसान बता देता है कि नहीं, मैं वहां थी नहीं या इस जगह थी, या मैं अपनी बहन को क्यों मारूंगी, और अगर मैं मारूंगी तो मेरे मोबाइल फोन की जांच कर लीजिए। तो कहने का मतलब एक आदमी जब बेगुनाह होता है तो उसका बॉडी लैंग्वेज भी अलग होती है, और एक आदमी जो दोषी होता है अगर वो किसी मामले में फंसता है तो उसकी बॉडी लैंग्वेज अलग होती है। तो राजकुमारी की बहन को एक तरह से पुलिस ने इस मामले में जांच के बाद और छानबीन करने के बाद क्लीन चिट दे दी। उसके पति से भी पूछताछ होनी थी, लेकिन पति ने तो नई कहानी सुनाई। पति ने तो बकायदा रिपोर्ट दर्ज कराई। कंप्लेंट के तौर पर नाम लिया अपने एक साढ़ू भाई का, यानी जो राजकुमारी की बहन है उसके पति का, और वो जो साढ़ू भाई है वो हरियाणा का रहने वाला था, तो वहां रुपए पैसे की बात नहीं थी। साढ़ू भाई का नाम इसलिए लिया क्योंकि उसके साथ प्रॉपर्टी को लेकर भी राजकुमारी का और उसके पति पुष्पेंद्र का नाम है। राजकुमारी से उसका विवाद चला रहा था, तो अब पुष्पेंद्र ने अपने साढ़ू भाई का नाम ले लिया, तो पुलिस ने उसके साढ़ू भाई से पूछताछ करने का फैसला किया। पुलिस की एक टीम हरियाणा गई। साढ़ू भाई घर में ही मिल गए। अगर कोई कत्ल करवाता है तो वो आसानी से घर में सोता नहीं। आमतौर पर लोग इस तरह की घटनाओं को अंजाम देने के बाद फरार हो जाते हैं, लेकिन यहाँ साढ़ू भाई घर में मिल गया। इससे पुलिस को साढ़ू भाई पर भी शक जो है वो थोड़ा कम ही हो गया। हालांकि साढ़ू भाई से भी पुलिस ने पूछताछ की, तमाम सवाल जवाब की। अपनी बेगुनाही में तुम्हारे पास क्या दलील है?
अगर तुमने नहीं मारा तो कौन हो सकता है? तमाम तरह की बातें पुलिस ने की। साड़ू भाई ने हर चीजों का जवाब बहुत कॉन्फिडेंस के साथ दिया और पुलिस को लगने लगा कि जिस तरह राजकुमारी की बहन इस मामले में इन्वॉल्व नहीं है, उसी तरह पुष्पेंद्र यानी राजकुमारी के पति का साढ़ू भी इस मामले में इन्वॉल्व नहीं है। ये दो ऐसे नाम थे जिनको पुलिस ने जांच किया और उसके बाद एक तरह से क्लीन चिट दे दी। अभी पुलिस की जांच चल रही थी और जैसा कि मैंने आपको बताया तीन सितंबर को यह घटना हुई थी। इसके दो या तीन दिन बाद इस मामले में एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आया और वो ट्विस्ट बहुत ही अजीब, बहुत ही चौंकाने वाला था। वो ट्विस्ट ये कि ग्रेटर नोएडा के ही इलाके में गौतम बुद्ध नगर जिले में जांच के दौरान, छानबीन के दौरान पुलिस को दो लोग मिले। ये दो लोग बाइक पर जा रहे थे और जब पुलिस ने नाकाबंदी कर रखी थी तो ये दो लोग उस नाकेबंदी को तोड़कर जाने की कोशिश कर रहे थे और ये तीन सितंबर के जस्ट कुछ दिनों के बाद की घटना है। इस बीच पुलिस ने वो सारी जांच और सारी पड़ताल की थी जिसके बारे में मैंने आपसे जिक्र किया। तो ये दो लोग जो है वो नाकेबंदी को तोड़कर आगे निकलने की कोशिश कर रहे थे। पुलिस ने जब इनको रुकने का इशारा किया तो जैसा कि आमतौर पर अपराधियों की आदत होती है, उनका रुकने का तो कोई सवाल ही नहीं था। वहां से भागने की कोशिश में जो भी फायर आर्म्स उनके पास थे, उन्होंने उसका इस्तेमाल करते हुए पुलिस को डराने के लिए फायरिंग शुरू कर दी। लेकिन यूपी पुलिस का रिकॉर्ड है कि वे ताबड़तोड़ एनकाउंटर करने में पीछे नहीं हटते। आपको पता है आजकल ऐसे मामलों में पुलिस कितनी तेजी से कार्रवाई करती है। ग्रेटर नोएडा की पुलिस ने भी पलटवार किया और इस पलटवार में जो दो लोग पुलिस की नाकेबंदी को तोड़कर भागने की कोशिश कर रहे थे, वो दोनों लोग पकड़ लिए गए। इन दोनों लोगों के नाम है अनिकेत दुजाना और मोनू गुर्जर। इनका ताल्लुक दिल्ली के आसपास के इलाकों से ही है। जैसे मोनू गुर्जर हापुड़ का रहने वाला है और अंकित दुजाना ये मोनू गुर्जर का जानकार है। दोनों के पांव में गोली लग चुकी थी। दोनों को पुलिस ने पकड़ा। दोनों अपराधी तो थे, वरना पुलिस को देखकर क्यों भागते, पुलिस पर गोली क्यों चलाते। अब जब इनसे पुलिस ने सख्ती से पूछताछ की और इन्होंने जब मुंह खोला तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि राजकुमारी के कत्ल के मामले में सबसे बड़ा ट्विस्ट आया। वो ट्विस्ट ये था कि इन दोनों ने राजकुमारी का कत्ल करने की बात कबूल कर ली। इन्होंने मान लिया कि इन्होंने ही तीन सितंबर को राजकुमारी का पीछा कर सुबह के वक्त उसे हिट किया था, उसे गोली मारी थी जब वो सरस्वती विहार से निकलकर काम पर सूरजपुर जा रही थी। पुलिस ने इनसे पूछा कि भाई क्यों गोली मार दी, तुम्हारी क्या दुश्मनी थी, क्या तुम राजकुमारी को जानते थे? इन्होंने कहा कि नहीं साहब, हमारी कोई दुश्मनी नहीं, हम तो रुपए पैसों के लिए कत्ल करते हैं। हमें इस कत्ल के लिए दो लाख पचास हजार मिले थे, तो हमें काम करना था, हमने गोली मार दी। पुलिस को गुस्सा तो बहुत आया, जो भी उनकी पिटाई होनी थी वो हुई। लेकिन पुलिस ने पूछा कि भाई किसने तुम्हें दो लाख पचास हजार दिए, क्यों गोली मार दी? तो उसने बताया कि हमें ये दो लाख पचास हजार राजकुमारी के पड़ोस में रहने वाले एक आदमी कपिल ने दिए थे। पचास हजार रुपये एडवांस दिए थे और दो लाख रुपए लेने के लिए हम आए थे, तभी आपने हमें पकड़ लिया। पुलिस ने उनके कब्जे से सुपारी के पचास हजार रुपए, बाइक दो तमंचा बरामद किए थे और उस कपिल से हमारी पुरानी जान पहचान है। पुलिस ने पता किया कि क्या वाकई पड़ोस में कोई कपिल रहता है या नहीं रहता है। पता किया तो पता चला, पुलिस ने देखा कि हाँ कपिल रहता है। तो कपिल को पुलिस ने फौरन उठा लिया और फिर उससे सख्ती से पूछताछ की। अब जब सख्ती से पूछताछ हुई तो कपिल ने भी मुंह खोला और जब कपिल ने मुंह खोला तो इस मामले का एक और मेजर ट्विस्ट सामने आया। मैं इसलिए बार बार इस तरह के ट्विस्ट को खास बता रहा हूं और बहुत चौंकाने वाली बात बता रहा हूं, क्योंकि आप देखिए कि कितनी साजिशें इस मर्डर के पीछे छुपी हुई है। तो जो दूसरा मेजर ट्विस्ट था वो ये कि कपिल ने कहा कि सुपारी तो मैंने दी थी, पचास हजार मैंने सुपारी किलर्स को भी दिए थे। आपको बता दूं, ये कपिल मूल रूप से गोहरा गांव का रहने वाला है और शूटर मोनू गुर्जर उसका चचेरा भाई है। कपिल ने पुलिस को कहा, ये कत्ल मैंने नहीं करवाया, बल्कि इस कत्ल के पीछे असली मास्टरमाइंड तो खुद राजकुमारी का पति पुष्पेंद्र है। पुलिस भी हैरान हो गई जब पुष्पेंद्र का नाम सामने आया। पुष्पेंद्र अपनी पत्नी के मौत पर बहुत रो रहा था, जो पुष्पेंद्र अपने साड़ू भाई पर इल्जाम लगा रहा था, जिस पुष्पेंद्र की बेटी राजकुमारी की बहन को दोषी बता रही थी, लेकिन पुष्पेंद्र अपनी पत्नी का कातिल है। पुलिस ये सुनकर हैरान रह गई। अब मामले का खुलासा होने लगा था। दोनों ही शूटर जो है वो पुलिस के कब्जे में थे। उन्होंने जुर्म कबूल कर लिया था। उनकी निशानदेही पर कपिल पकड़ा गया। कपिल ने भी जुर्म कबूल किया। कपिल ने पुष्पेंद्र का नाम लिया तो पुष्पेंद्र को ऐसे तो छोड़ा नहीं जा सकता। अब पुलिस ने पुष्पेंद्र को पकड़ा। इस बार पुष्पेंद्र कंप्लेनेंट नहीं बल्कि कातिल के तौर पर पुलिस के पास पहुंचा था। इस बार पुष्पेंद्र कंप्लेंट नहीं बल्कि कातिल के तौर पर पुलिस के पास पहुंचा था। पुलिस के कब्जे में था। पुष्पेंद्र से जब पुलिस ने सख्ती से पूछताछ की तो उसने मान लिया कि हाँ, ये मर्डर उसने ही करवाया है, लेकिन उसने अकेले नहीं करवाया, बल्कि इस मर्डर में उसका पड़ोसी कपिल शामिल है और राजकुमारी का यानी उसकी पत्नी का एक पूर्व प्रेमी जीतू शामिल है और खुद पुष्पेंद्र का एक चाचा वो भी शामिल है। यानी पुष्पेंद्र ने खुद अपने को मिलाकर कुल चार लोगों के नाम लिए, कपिल, जीतू, पुष्पेंद्र और पुष्पेंद्र का चाचा। अब सवाल यह है कि पुष्पेंद्र ने कत्ल क्यों करवाया? पुष्पेंद्र की अपनी बीवी से क्या दुश्मनी थी? इसका जवाब भी अब पुलिस की पूछताछ में सामने आया। और बाकी जो तीन लोग थे, पुष्पेंद्र का चाचा कपिल और जीतू, इनकी राजकुमारी से क्या दुश्मनी थी? इसका जवाब भी तफ्तीश में सामने आया। और जब ये इन सारे लोगों के कत्ल के पीछे की वजह आप जानेंगे तो आपको भी हैरानी होगी। पुष्पेंद्र ने इसलिए अपनी बीवी का कत्ल करवाया क्योंकि अगर मैं अपनी बीवी राजकुमारी की हत्या नहीं करवाता तो राजकुमारी मेरी हत्या करवा देती। अब ये क्या कहानी है? कहानी ये है कि राजकुमारी जो है बहुत आज़ाद ख्याल की महिला थी। मैंने आपको बताया कि वो कामकाज भी करती थी, काम पर भी जा रही थी जिस दिन उसकी हत्या हुई थी। लेकिन इसके अलावा वो लोगों को रुपए पैसे उधार देने का भी काम करती थी और जैसा कि मैंने कहा आज़ाद ख्याल की महिला थी, तो उसके कई लोगों से रिलेशन भी थे।
मतलब कई लोगों के साथ उसकी घनिष्ठता थी। इसे आप प्रेम संबंध कह ले या मित्रता कह ले, जो कह लें, लेकिन एक पति के तौर पर। राजकुमारी का पति पुष्पेंद्र इन चीजों का विरोध किया करता था और पति पत्नी के बीच में अक्सर लड़ाइयां हुआ करती थीं। इस बीच हुआ ये कि एक जो आदमी था, जीतू, जो राजकुमारी का प्रेमी था, किसी जमाने में उस जीतू के साथ राजकुमारी ने कभी बहुत ज्यादा भरोसे में या प्यार के भरोसे में ये बता दिया था कि उसका पति पुष्पेंद्र उसे बहुत परेशान करता है और वो आज नहीं तो कल अपने पति पुष्पेंद्र का कत्ल करवा देगी, उसकी हत्या करवा देगी। जब राजकुमारी ने ये बात कही तो जीतू ने अपने मोबाइल फोन पर कॉल रिकॉर्डिंग उसका ऑन था, जीतू ने ये बात रिकॉर्ड कर ली। यानी राजकुमारी के प्रेमी ने राजकुमारी की ये बात रिकॉर्ड कर ली और जीतू ने राजकुमारी को किया डबल क्रॉस। अपनी प्रेमिका को धोखा देकर उसने ये ऑडियो रिकॉर्डिंग, जिसमें राजकुमारी ने पुष्पेंद्र का हत्या करवाने की बात कह रही थी, उसने उस कॉल रिकॉर्डिंग को पुष्पेंद्र को सुना दिया। पुष्पेंद्र ने जब ये बात सुनी तो उसके पैरों तले जमीन खिसक गई। उसको लगा कि अरे मैं तो पत्नी के साथ मेरी लड़ाई हो रही है क्योंकि पत्नी इधर उधर ज्यादा लोगों से मिलती है, लेकिन मैं तो उससे मारने के बारे में कभी सोच भी नहीं सकता, लेकिन यहां ये तो मेरा कत्ल करवाने की साजिश रच रही है। पुष्पेंद्र ने उसी वक्त, आज से कोई दो साल पहले, उसने तय कर लिया था कि वो राजकुमारी को जिंदा नहीं छोड़ेगा। रिश्तों का पेंच देखिए कि दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन थे। बीवी भी पति का कत्ल करवाना चाहती थी, पति भी बीवी को मारना चाहता था, लेकिन दोनों एक छत के नीचे रह भी रहे थे। दोनों एक दूसरे के साथ प्यार करने का नाटक भी कर रहे थे। एक दूसरे के पेट में खंजर घोंपने के लिए अपने हाथों में चुरा भी ले रखा था। अजीब है कहानी। तो पति ने यह तय कर लिया कि वो राजकुमारी की हत्या करवाएगा। राजकुमारी उसकी हत्या करवा देगी तो उसने ये तय किया कि वो राजकुमारी की हत्या करवाएगा और इस वजह से उसने अपने पड़ोस में रहने वाले कपिल से बातचीत की। राजकुमारी की हत्या के बाद उसके पति पुष्पेंद्र ने कपिल गुर्जर को उधार दी गई रकम माफ हो जाने का वादा किया था, इसलिए वो दोनों भी राजकुमारी की हत्या की योजना में शामिल हो गए। अब कपिल इसलिए तैयार हो गया क्योंकि कपिल ने राजकुमारी से लोन पर उधार पर रुपए ले रखे थे और ये रुपए वो राजकुमारी को वापस नहीं लौटाना चाहता था। उसके ऊपर पच्चीस हजार रुपये उधार थे। ठीक इसी रीजन की वजह से हत्या के प्लान में शामिल हो गया। राजकुमारी का पूर्व प्रेमी भी इसी वजह से शामिल हुआ क्योंकि उसने भी राजकुमारी से पैसे उधार लिए थे। उसके ऊपर एक लाख रुपए उधार थे और वो रुपए वापस नहीं लौटाना चाहता था। और ठीक इसी वजह से पुष्पेंद्र का एक चाचा, जिसने राजकुमारी से रुपए ले रखे थे, वो भी रुपए राजकुमारी को नहीं लौटाना चाहता था, तो वो भी इस मर्डर की साजिश में शामिल हो गया। इस तरह से चार लोग मिले।
और इन चार लोगों में सबसे बड़ा दुश्मन तो पति ही था, क्योंकि उसको लगता था कि राजकुमारी उसकी हत्या करवाना चाहती थी। और बाकी लोग अपने अपने रुपयों जो उन्होंने उधार में ले रखे थे, उन रुपयों को वो चुकाना नहीं चाहते थे तो उससे मुक्ति पाना चाहते थे। मतलब बाकी लोग जो हैं वो बेईमान थे, नीयत के खोटे थे जो किसी का हक मारना चाहते थे, किसी के हिस्से के पैसे मारना चाहते थे और इस वजह से वो राजकुमारी की हत्या में साथ देने के लिए तैयार हो गए। और पुष्पेंद्र का तो ये कहना था कि उसकी बीवी ने एक तो उसे रिलेशन के मामले में धोखा दिया ही, कई लोगों से प्रेम संबंध रखती रही और ऊपर से उसकी हत्या की साजिश रच रही थी। तो इससे पहले कि उसकी बीवी उसकी हत्या करे, उसने तय किया कि वो अपनी बीवी की हत्या करवाएगा। लेकिन हत्या की एक वजह और भी थी, और वो ये कि सरस्वती विहार स्थित मकान राजकुमारी के नाम था, जिसे पति इसे हड़पना चाहता था। राजकुमारी के पास छह लाख रुपए पड़े थे, उसे भी उसका पति हड़पना चाहता था, इसलिए उसने इस हत्या की साजिश रची। कपिल से बात की। कपिल सुपारी किलर्स को जानता था और उन सुपारी किलर्स दो लाख पचास हजार में राजकुमारी की हत्या कराने का सौदा तय हुआ। और इसके बाद जैसा कि मैंने आपको बताया, तीन सितंबर को प्लानिंग हुई। राजकुमारी जब घर से निकली तो तो पति पुष्पेंद्र दोनों शार्प शूटर को फोन से उसकी लोकेशन बता रहा था ताकि आसानी से राजकुमारी को मारा जा सके। ये किलर्स उसका पीछा कर रहे थे और दोनों कातिल जब उनको मौका मिला सुनसान सड़क पर सूरजपुर के रास्ते में, तब उन्होंने राजकुमारी को बिल्कुल करीब से तीन गोलियां मारी और बाइक पर आए थे। बाइक से ही फरार हो गए। हेलमेट पहने हुए थे, कोई उन्हें पहचान नहीं पाया। मगर इत्तेफाक देखिए कि कुछ ही दिनों के बाद, तकरीबन चार से पांच दिनों के अंदर वो कातिल जो है ग्रेटर नोएडा के इलाके में ही एक नाकेबंदी में पुलिस के हत्थे चढ़ गए। फायरिंग भी हुई और एनकाउंटर में दोनों कातिल जख्मी भी हो गए। कपिल ने भी पुलिस के सामने कबूल किया कि उसने ही सुपारी दी थी, लेकिन असली मास्टरमाइंड राजकुमारी का पति पुष्पेंद्र था। पुष्पेंद्र ने अपनी पत्नी की हत्या इसलिए करवाई क्योंकि उसे डर था कि अगर वह ऐसा नहीं करता तो राजकुमारी उसकी हत्या करवा देती। उसने बताया कि राजकुमारी का एक पूर्व प्रेमी जीतू था, जिसने राजकुमारी के पति पुष्पेंद्र को राजकुमारी की हत्या की साजिश के बारे में बताया था। इस खुलासे के बाद पुलिस ने कपिल, जीतू और पुष्पेंद्र को गिरफ्तार कर लिया। इस पूरे मामले का सबसे चौंकाने वाला पहलू यह था कि पति पत्नी दोनों एक दूसरे की हत्या करवाने की योजना बना रहे थे, लेकिन दोनों एक छत के नीचे रहते हुए एक दूसरे के साथ प्यार का नाटक कर रहे थे। आखिरकार पुष्पेंद्र ने अपनी पत्नी की हत्या की योजना बनाई और कपिल, जीतू और अपने चाचा के साथ मिलकर इस साजिश को अंजाम दिया। राजकुमारी का कत्ल एक ऐसी घटना थी जिसमें रिश्तों की गुत्थियां और विश्वासघात की परतें खुलती चली गईं। पुष्पेंद्र ने राजकुमारी की हत्या की योजना बनाई, जिसमें उसने कपिल और अपने चाचा को शामिल किया। कपिल तो पहले से ही राजकुमारी का कर्जदार था और उससे छुटकारा पाना चाहता था। जीतू को भी राजकुमारी से संबंधों के कारण डर था कि अगर उसने पुष्पेंद्र को सब कुछ बता दिया तो उसकी भी जान खतरे में पड़ सकती है। इसी कारण जीतू भी इस साजिश में शामिल हो गया। राजकुमारी की हत्या का दिन तय हो गया। तीन सितंबर की सुबह जब राजकुमारी अपनी स्कूटी पर काम के लिए निकल रही थी, तभी मोनू गुर्जर और अनिकेत दुजाना, जिन्हें कपिल ने सुपारी दी थी, ने उसका पीछा किया। जैसे ही वे सूरजपुर के रास्ते पर पहुंचे, उन्होंने राजकुमारी को गोली मार दी और फरार हो गए। हत्या के बाद पुष्पेंद्र ने अपनी मासूमियत का नाटक किया और अपनी पत्नी के लिए घड़ियाली आंसू बहाए। उसने अपने साड़ू भाई और राजकुमारी की बहन पर शक जताकर पुलिस की दिशा भटकाने की कोशिश की, लेकिन जैसे जैसे पुलिस की जांच आगे बढ़ी, सच्चाई सामने आ गई। आखिरकार जब मोनू और अनिकेत पकड़े गए और उन्होंने साजिश का खुलासा किया, तो कपिल भी पुलिस के शिकंजे में आया। कपिल ने पुष्पेंद्र और बाकी साथियों के बारे में सब कुछ उगल दिया। पुष्पेंद्र को जब पुलिस ने हिरासत में लिया और कड़ी पूछताछ की, तो उसने भी अपना जुर्म कबूल कर लिया। पुष्पेंद्र के कबूलनामे के बाद पुलिस ने बाकी सभी आरोपियों को भी गिरफ्तार कर लिया। राजकुमारी की हत्या की यह खौफनाक साजिश, जिसमें पति, प्रेमी और पड़ोसी शामिल थे, ने सभी को हिलाकर रख दिया। यह घटना एक बार फिर साबित करती है कि रिश्तों की आड़ में कैसे लोग एक दूसरे के खिलाफ खतरनाक साजिशें रचते हैं। आखिरकार न्याय की प्रक्रिया के तहत पुष्पेंद्र और उनके साथियों को उनके अपराधों की सजा मिली। ये कहानी उन सभी के लिए एक सबक बन गई जो अपने स्वार्थ और लालच के लिए रिश्तों की आड़ में साजिशें रचने की कोशिश करते हैं। राजकुमारी की कहानी हमें यह सिखाती है कि अपने परिवार के सदस्यों की सुरक्षा और खुशहाली की जिम्मेदारी हम सभी की होती है। परिवार के साथ एकजुट रहना, एक दूसरे का साथ देना और उनके जीवन में दिलचस्पी लेना बहुत जरूरी है। कभी कभी छोटी छोटी बातें जिन्हें हम नजरअंदाज कर देते हैं, आगे चलकर बड़े परिणाम ला सकती हैं। इसलिए यह जरूरी है कि हम अपने परिवार के साथ संवाद बनाए रखें, उनके जीवन की हर छोटी बड़ी घटना पर ध्यान दें और उन्हें यह महसूस कराएं कि वे अकेले नहीं हैं। परिवार ही हमारी असली ताकत है और उसकी सुरक्षा हमारी प्राथमिकता होनी चाहिए। अपने परिवार के प्रति हमेशा सजग और सतर्क रहें, क्योंकि परिवार ही वो बंधन है जो हमें जीवन के हर मोड़ पर सहारा देता है। अगर आपके जीवन में कभी भी कोई परेशानी आए तो उसे खुलकर सामने रखें, बजाय इसके कि आप किसी गलत रास्ते पर चलें। हमारी इस कहानी को सुनने के लिए धन्यवाद। इसी तरह की सच्ची घटनाओं और सीखों के साथ मैं फिर लौटूंगा। तब तक के लिए सुरक्षित रहें, सतर्क रहें और ध्यान रखें कि किसी भी संदिग्ध स्थिति में सही कदम उठाना कितना जरूरी है।